आज मैं आपके लिए बहुत ही क्रिस्पी और चटपटा नाश्ता लेकर आई हूँ। इस रेसिपी को आप शाम की चाय के साथ भी बना सकते हैं। ये खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी बनता है। चलिए फिर रेसिपी को बनाना शुरू करते हैं। तीन उबले हुए आलू लिए हैं, इन्हें हम अच्छे से मैश कर लेंगे। आलू के बड़े टुकड़े बिल्कुल भी नहीं रहने चाहिए। चाहे तो आप इसे कद्दूकस की हेल्प से कद्दूकस कर लीजिए या फिर आप हाथों से भी मैश कर सकते हैं। आलू हमारे अच्छे से मैश हो चुके हैं, इसमें बिल्कुल भी गुठलियाँ नहीं है। आलू में एक मीडियम साइज़ का प्याज डालेंगे, बारीक कटा हुआ। बारीक कटा हुआ हरा धनिया डाल देंगे। एक बारीक कटी हुई मिर्च डालेंगे। एक चौथाई चम्मच कुटी हुई लाल मिर्च डाल देंगे। एक चम्मच साबुत धनिया डालेंगे। धनिया को कूट कर डालने से हमारी रेसिपी में बहुत अच्छा फ्लेवर आएगा। साबुत धनिया का धनिया का हम पाउडर नहीं बनाएँगे, बस हल्का सा दरदरा कूट कर डाल देंगे। इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा नमक। नमक आप अपने स्वाद के अनुसार डालें। आधा चम्मच चाट मसाला डाल देंगे। आधा चम्मच जीरा डालेंगे। इन सारी चीजों को हम अच्छे से मिक्स कर देंगे। आलू हमारा अच्छे से मिक्स हो गया है, इसको हम ढककर साइड में रख देंगे। हमने यहाँ पर एक कटोरी ली है। इस कटोरी में हम आधा कप गेहूँ का आटा लेंगे। इसमें हम डाल देंगे बारीक कटा हुआ हरा धनिया। एक चम्मच सफेद तिल डाल देंगे। तिल डालने से हमारी रेसिपी दिखने में बहुत ज्यादा अच्छी लगेगी। अगर आपके पास है तो आप जरूर डालें और अगर आपके पास नहीं है तो आप इसके बिना भी बना सकते हैं। थोड़ा सा नमक डालेंगे। आधा चम्मच कुटी हुई लाल मिर्च ली है, इसे भी हम डाल देंगे। इसमें हम थोड़ा थोड़ा पानी डालेंगे और इसका एक घोल बनाकर तैयार कर लेंगे। एक बार में ज़्यादा पानी डालकर आटे को ना घोलें, नहीं तो आटे में गुठलियां पड़ जाएँगी और फिर गुठलियों को खत्म करने में ज़्यादा समय लग जाएगा। इसलिए आप थोड़ा थोड़ा पानी डालकर ही आटे का घोल बनाएं। आटे का घोल हमारा बनकर तैयार है, इसको हम साइड में रख देंगे और आगे की तैयारी कर लेंगे। मैंने यहाँ पर लिया है ब्रेड। ब्रेड के हम साइडों को यूज़ नहीं करेंगे। मैंने एक कटोरी ली है जिसे हम ब्रेड के ऊपर रखकर दबाएंगे और जो बीच का पार्ट है इसे हम काट कर निकाल लेंगे। ब्रेड की साइडों को हम फेंकेंगे नहीं, इसका हम ब्रेड क्रम्स बनाकर रख सकते हैं। ब्रेड का जो बीच वाला भाग है इसे हमने काट कर निकाल लिया है। ब्रेड के मैंने और भी पीस काट कर निकाल लिए हैं। यहाँ पर मैंने एक ब्रेड का पीस लिया है, इसके ऊपर हम टमाटो केचप लगाएंगे और इसको पूरे में फैला देंगे। ब्रेड के ऊपर टमाटो केचप हमने अच्छे से लगा दिया है। हमने जो आलू का मसाला बनाकर रखा है इसको हम ब्रेड के ऊपर डालेंगे और पूरे में फैला देंगे। अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लग रही है तो वीडियो को ज़रूर लाइक करें और मेरे चैनल Shyam Kitchen को ज़रूर सब्सक्राइब करें ताकि मैं जब भी कोई नई वीडियो अपलोड करूं तो उसे आप सबसे पहले देख सकें। इस ब्रेड को हम साइड में रखेंगे और दूसरी ब्रेड तैयार करेंगे। हमने एक दूसरी ब्रेड ली है और इसके ऊपर हम टमाटो केचप नहीं लगाएंगे, इसके ऊपर हम धनिया की चटनी लगाएंगे। धनिया की चटनी हमने पूरे में अच्छे से फैला दी है। अब हम इसके ऊपर आलू का मसाला डालेंगे और इसको भी हम पूरे में फैला देंगे। इसी तरह से हम सारी ब्रेड को तैयार कर लेंगे। टोमेटो केचप और धनिया चटनी दोनों का ही टेस्ट बहुत अच्छा आता है, आप दोनों तरह से ट्राई कर सकते हैं।
गैस पर हमने कढ़ाई में ऑयल गर्म होने के लिए रख दिया है। ऑयल हमारा गर्म हो चुका है। अब हम एक ब्रेड का पीस लेंगे और हमने जो घोल बनाकर रखा है उसमें इसको डिप करेंगे। ब्रेड को हम घोल में ज़्यादा देर नहीं छोड़ेंगे, नहीं तो ब्रेड टूट सकती है। ब्रेड को घोल से निकालकर कढ़ाई में डाल देंगे। जब हम इसको कढ़ाई में डाल देंगे तो गैस की फ्लेम को हम मीडियम पर कर देंगे। करछी से हम इनके ऊपर ऑयल डालते जाएंगे ताकि ये ऊपर से भी सिक जाए। इसे हम लो फ्लेम पर फ्राई नहीं करेंगे, नहीं तो ये बहुत ज़्यादा ऑयल सोख लेंगे और ऑयल डालने से ये फूलते भी जाएंगे। इनको हम अलटते पलटते दोनों साइड से अच्छे से फ्राई कर लेंगे। हमारा क्रिस्पी सा चटपटा नाश्ता बनकर तैयार है। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ रेसिपी को शेयर करें और मेरे चैनल Shyam Kitchen को सब्सक्राइब करना ना भूलें। फिर मिलूंगी आपसे एक नई रेसिपी के साथ।